Hello friends and welcome to E-Library. आज हम जानेंगे हाल ही में शुरू किए गए ऑपरेशन करुणा के बारे में। म्यांमार की सहायता के लिए भारत ने ऑपरेशन करुणा शुरू किया है। ऑपरेशन करुणा म्यांमार में चक्रवात Mocha से प्रभावित लोगों की सहायता करने की एक पहल है। जैसा कि आप जानते होंगे कि भारत अलग अलग समय पे अपने पड़ोसी देशों की सहायता करता रहता है, उसी में यह भी एक ऑपरेशन करुणा भी उसी में एक सहायता के लिए शुरू किया गया है। 18 मई 2023 को भारत के तीन जहाज अर्थात भारतीय नौसेना के जहाज शिवालिक, कमोर्ता और सावित्री खाद्य आपूर्ति, टेंट, आवश्यक दवाएँ, पानी के पंप, पोर्टेबल जनरेटर, कपड़े और स्वच्छता वस्तुओं जैसी आपातकालीन राहत सामग्री के साथ यांगून पहुँचे थे। हाल ही में म्यांमार में दस्तक देने वाले चक्रवात Mocha को भारतीय मौसम विज्ञान आईएमडी द्वारा अत्यंत गंभीर चक्रवाती तूफान और वैश्विक मौसम वेबसाइट जूम अर्थ द्वारा सुपर साइक्लोन के रूप में वर्गीकृत किया गया है। ये थोड़ा इसका लेवल ज़्यादा था, इसलिए इसको सुपर साइक्लोन के रूप में वर्गीकृत किया गया। तूफान बंगाल की खाड़ी में उभरा और उन्नीस सौ बयासी के बाद से अरब सागर और बंगाल की खाड़ी में बनने वाले सबसे मजबूत ऑल सीजन चक्रवात के रूप में दर्ज किया गया है यह तूफान Mocha, जिसमें 277 किलोमीटर प्रति घंटे की हवा की गति है। इसका नाम जो है, तूफान का नाम Mocha यमन ने सुझाया है। तो इस वीडियो में आज हमने जाना ऑपरेशन करुणा के बारे में, जिसको हाल ही में भारत द्वारा शुरू किया गया है। ऐसे ही इम्पोर्टेंट करंट अफेयर्स के अपडेट्स जो आने वाले एग्जाम्स के लिए इम्पोर्टेंट हो सकते हैं, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.